प्रेंट स्वचा को सब्सक्त रखने के लिए संपुलिस एवं पॉसिक आहाल के साथ ही खरीद उपचार की भी ज़रूरत होती हैं आज हम आपको ऐसे ही खाद पदाज के बारे में बताने ज़ा रहे हैं जो हर घन में आसानी से पाई जाती हैं ये भी देखे, अब बाल स्ट्टेक करने हो तो लगाईए भ anci और केली का हेसा हैं भी का स्वास्त के साथ साथ सोंदवी निखाने में भी महसुपुन स्थान हैं ये एक बढ़िया सथा और आसानी से उपलग होने वाला सोंदवी प्रसादन हैं बही केसिस पैक लगाने से चुरे में उत्रार आता है और निंबू के साथ बालों में लगाने से बाल जना रुखते हैं ऐसे ही दहीं के और भी ब्रयोग है जिसके बाले में हम बताने वाले हैं पहला त्वचा को नमी चलान करें एक कटूरी में एक चमच जहीं एक चमच चहर और एक चमच को कोवा पड़न करें फिर इस मास्क को चहरे और चलबन पर लगा कर सखा लें उसके बाद इसे थंडे पानी से धोलें अचा करने से आपकी त्वचा अच्छे से नम होगी और स्किंग का टेक्चर भी सुढ़ेगा दूसरा अंटी एजिंग इंफेक्ट सेंट भी को आप रोजाना इस्दिमाल कर सकते हैं उम्र के साथ चहरे पर धारियां आने लगती हैं आप चाहे तो दोसे चार चमच भी के साथ थोड़ा ओच मिला दें और फिर उसमें नीमू और शहब मिक्स करती पीस्ट बना लें इस जाड़े पीस्ट को चहरे पर लगाएं और स्क्रप्ट करें नहीं मेलाक्टिक असिड होता है जो चहरे की डेट स्किं को निकालता है और शमकदा स्किं देता है तीसरा चाहियों को मिटाएं अगर चहरे पर कभी बहुत जाड़ा मुहां से आत्मी हुए थे तो वो जाईयों का रूप ले लेते हैं आपको अपने चहरे पर हर दूसरे विन दही लगाना चाहिए एक चमर दही में आदा चमर सीम्गू करत मिलाएं और चहरे पर लगाएं चोहता बालों के लिए बहतरी कंडिशनर बनाने के लिए 6 चमर दही में थोड़ा नायल तेल और दही में थोड़ा नायल तेल मिलाईए इस मिक्षन को थोड़ी देल के लिए पिज में रग दीजिए और फिर फिर पर लगाकर पानी से धूलीजिए इसमें आलोवेरा जल्वी मिनाईए पांचवा बालों का जणना रोके हाफ कब दही में दो से तीन चमच मेथी का पाउडर मिक्स करें और फिर इतरे सिर्ट पर लगाएं दही में देर सारे पोशन पाए जाते है जो बालों की जणों को ताकत देखे हैं थांच बालों कि बालों की जचे हैं